Lekhak Ki Or Se. पहाड़ की चोटी तक पहुँचने के लिए बहुत से मार्ग होते हैं। ठीक इसी प्रकार वैदिक परंपरा के अनुसार जन्म मरण के चक्र से मुक्त होने के लिए भी कई मार्ग हैं, जिन पर चलकर परमार्थ का जिज्ञासु अपना लक्ष्य पूरा कर सकता है। यह बात निश्चित है कि वैदिक परंपरा में मार्ग के बजाय लक्ष्य का महत्व है। प्राचीन धर्म ग्रंथों में बताए गए मुक्ति के मार्ग, जो मेरी दृष्टि में वर्तमान समय के जिज्ञासुओं के लिए बहुत महत्व रखते हैं, वे हैं निवृत्ति मार्ग, कर्मयोग, भक्ति योग, ज्ञान योग, राजयोग, प्रपत्ति मार्ग और नाद योग आदि। जिज्ञासुओं के स्वभाव को ध्यान में रखकर भले ही कई अलग-अलग मार्ग बताए गए हैं, लेकिन ये मार्ग अपने अपने दायरों में पूरी तरह बंद नहीं है। प्रत्येक मार्ग दूसरे मार्ग की ओर जाता है और अंततः ये सभी मार्ग उस एक परमपिता परमात्मा की ओर ले जाते हैं। उदाहरण के लिए कर्मयोग और भक्ति योग एक दूसरे के साथ पूरी तरह जुड़े हुए हैं। कोई जिज्ञासु यह प्रश्न पूछ सकता है कि जब इस विषय पर ढेरों पुस्तकें उपलब्ध हैं तो फिर इस पुस्तक की क्या जरूरत है? जब मैंने वैदिक साहित्य पढ़ना शुरू किया तो मेरे लिए कुछ जटिल धारणाओं और सिद्धांतों को समझना बहुत मुश्किल हो गया। इन्हें पूरी तरह समझने में और अपनी जिज्ञासा शांत करने में मुझे बहुत समय लगा। मैं उन जिज्ञासुओं के साथ अपना ज्ञान बांटना चाहता हूँ जिन्हें परमार्थ की अपनी खोज के दौरान ऐसी ही कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। वेदों, उपनिषदों और इनसे संबंधित धर्म ग्रंथों जैसे ब्रह्मसूत्र और Bhagavad Gita आदि में वर्णित मुक्ति प्राप्त करने के मार्गों और उनके मूल विषयों पर जो ज्ञान मैंने अर्जित किया है, इस पुस्तक में उसका भी समावेश है। पुस्तक का मुख्य विषय जनसाधारण को वैदिक परंपरा में वर्णित अध्यात्म के अनेक पक्षों का व्यवस्थित और विस्तृत परिचय देने से संबंधित है। चूंकि यह पुस्तक जनसाधारण को ध्यान में रखकर लिखी गई है, इसलिए मैंने विषय को बड़े सरल ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। हालांकि लिखते हुए मन में यह डर बना रहा कि कहीं कोई अनुचित कथन बीच में न आ जाए। इस पुस्तक को मैंने बड़ी सावधानी से लिखा है और मुझे पूरी आशा है कि मैंने तथ्यों को ना तो गलत ढंग से और ना ही सरसरी तौर पर प्रस्तुत किया है। इसके साथ ही पुस्तक का प्रत्येक अध्याय अपने आप में पूर्ण और स्वतंत्र है। इसी कारण कुछ धारणाओं और सिद्धांतों को दोहराना आवश्यक हो गया है।
मैं ग्रंथ सूची में दिए गए इन सभी लेखकों के प्रति आभार व्यक्त करता हूँ, जिनके इस विषय पर महत्वपूर्ण योगदान से यह पुस्तक लिखी गई है। जहाँ तक उद्धरणों का संबंध है, मैंने प्रसिद्ध विद्वानों और आध्यात्मिक गुरुओं के कथनों का ही प्रयोग किया है या फिर उनके कथनों का अनुवाद किया है। यह निर्णय सोच समझकर किया गया था। अगर मेरा अनुवाद पारंपरिक अनुवादों से भिन्न हो तो कह सकते हैं कि मेरा दृष्टिकोण पक्षपातपूर्ण है। हालाँकि जो अनुवादित अंश मैंने चुने हैं, उनमें मेरा दृष्टिकोण भी स्पष्ट दिखाई देता है। उदाहरण के लिए, अनावृत्ति शब्दात का परंपरागत अनुवाद है, धर्म ग्रंथों के अनुसार मुक्त आत्माओं का पुनर्जन्म नहीं होता। लेकिन इस सूत्र का अनुवाद इस प्रकार भी किया गया है, शब्द से ही मुक्ति प्राप्त होती है। मैंने उनके इस अनुवाद का हवाला दिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि अध्यात्म की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण है। जिन मूल धर्म ग्रंथों, लेखकों और कठिन शब्दों का इस पुस्तक में वर्णन आया है, शब्दावली में उनका परिचय दिया गया है। आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने का अधिकार सभी स्त्री पुरुषों को है। इस पुस्तक में वह, उसका आदि सर्वनामवाचक शब्दों का प्रयोग लिखने की सुविधा को ध्यान में रखकर किया गया है, स्त्री और पुरुष की दृष्टि से नहीं। परमार्थ के जिज्ञासु जो आवागमन चक्र से मुक्ति के परम लक्ष्य की प्राप्ति की खोज में लगे हुए हैं, मुझे आशा है कि यह पुस्तक उन्हें इसका चुनाव करने में सहायक होगी। के शंकर नारायण।